Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 12 की जो आपकी इलेक्टिव बुक है जिसका नाम है kaleidoscope, उसका चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है tomorrow. आज इसे मैं कंटिन्यू करूँगी और स्टार्ट करूँगी इसका पार्ट नंबर 4 explanation का। इससे पहले मैंने पार्ट नंबर 1, 2 एंड 3 इस चैप्टर के explanation के लिए ऑलरेडी आप लोग के लिए प्रिपेयर करके दे दिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाइए वो देख कर आइए, सो that अब पार्ट 4 में आप कंटिन्यूएशन में आपको समझने में ईजी रहे आपको। ओके, जब हमने पार्ट 3 ख़त्म किया था तो हमने यहाँ पर एंड किया था कि जो कैप्टन हेगबर्ड है उनके घर के बाहर एक स्ट्रेंजर, एक बहरूपिया इंसान आता है और कहता है कि मैं आपके बेटे के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जानता हूँ, अगर आप मुझे अंदर घर में आने देंगे तो डेफिनेटली मैं उसके बारे में आपको बता सकता हूँ। और कैप्टन हेगबर्ट को गुस्सा आ गया, क्यों? क्योंकि अंदर उनके पास वो सारा नया फर्नीचर था जो उन्होंने अपने बेटे के लिए संभाल के रखा था और किसी को नहीं दिखाया था आज तक, इस उम्मीद में कि जब उनका बेटा हैरी आएगा तो वही पहली बार अपनी नज़र डालेगा उस नए सजाए हुए घर पर। ऑल्सो कैप्टन हेगबर्ट गुस्सा हुए क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि कोई स्ट्रेंजर इंसान आके उनका मजाक उड़ा रहा है उनके बेटे को लेकर और उनके इमोशंस के साथ खेल रहा है। तो उन्होंने गुस्से में चिल्ला दिया उस स्ट्रेंजर को और कहा कि तुम क्या मुझे मेरे बेटे की इन्फॉर्मेशन दोगे, मेरे पास तुमसे कई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है और अभी से नहीं सालों से है, उतनी इन्फॉर्मेशन है जो तुम्हारे पास भी नहीं होगी, उतना कुछ मेरे पास है, तो तुम अभी यहाँ से चले जाओ। और यहाँ पे हमारा चैप्टर ख़त्म होता है, I mean part number 3 जो है वो ख़त्म होता है। अब चैप्टर explanation कंटिन्यू करेंगे हम पार्ट नंबर 4 से। Bessie Carville's figure appeared in black silhouette on the parlour window. Then, with the sound of an opening door, flitted out before the other cottage, all black, but with something white over her head. अब क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा बहस और लड़ाई झगड़े की आवाज़ आ रही थी कैप्टन हेगबर्ट और स्ट्रेंजर के बीच में, और अंदर ही बेसी को ये आवाज़ आती कि बाहर कुछ शोर हो रहा है, कुछ चिल्ला चोट हो रही है, और ये सुनते ही वो बाहर आ जाती है। सिलहाउट का मीनिंग क्या होता है? A dark solid shape of somebody, basically जिसको हम शैडो या परछाई कहते हैं। पार्लर विंडो क्या होता है? मैंने अपने पिछले पार्ट 3 में भी बताया था कि घर का अंदर का जो लिविंग एरिया होता है उसे हम पार्लर भी कहते हैं, और उस लिविंग एरिया की जो खिड़की होती है उसे हम पार्लर विंडो यानी लिविंग एरिया की खिड़की यानी पार्लर विंडो। फ्लिटेड का मतलब क्या होता है? To move quickly from one place to another, एक जगह से दूसरी जगह जल्दी जल्दी आप क्विकली आ जा रहे हो उसे फ्लिटेड कहते हैं। तो जो बेसी काविल थी उसका, उसकी परछाई पार्लर विंडो से उसने देखा कि नीचे कुछ आवाज़ हो रही है, और दरवाज़ा खोलते ही जल्दी से वो एक जगह से दूसरी जगह यानी उस कॉटेज से यहाँ तक बाहर वो आ गई देखने के लिए कि क्या हो रहा है। उसके पूरा शरीर ब्लैक था क्योंकि सिर्फ उसकी परछाई दिख रही थी, लेकिन सिर्फ उसने अपने सर पर कुछ वाइट कलर का पहना हुआ था तो सिर्फ वो वाइट चीज़ दिख रही थी, बाकी उसका पूरा एक ब्लैक फिगर दिख रहा था, पूरी ब्लैक परछाई दिख रही थी।
These two voices beginning to talk suddenly outside. She had heard them indoors, had given her so much, uh, such an emotion that she could not utter a sound. अब इन दोनों की आवाज़ इतनी तेज़ थी जो उसने अंदर से सुनी थी कि वो डर के घबरा के बाहर आई कि कौन चिल्ला रहा है, लेकिन कोई भी एक साउंड, एक आवाज़ अपने मुंह से नहीं निकाल पाई क्योंकि इतनी तेज़ आवाज़ से वो कहीं ना कहीं घबरा गई थी। Captain Hagberd seemed to be trying to find his way out of a cage. अब कैप्टन हेगबर्ट ऐसे दिखाई पड़ रहे थे बेसी को जैसे अपने ही घर में वो खड़े हुए थे अंदर, और उनको ऐसा लग रहा था कि बस मैं इस सिचुएशन से छूटूं। उनको लग रहा था मैं किसी केज यानी किसी पिंजरे में कैद हो गया हूँ। बेसिकली उनको इस सिचुएशन से निकलना था बाहर। His feet squelched into the puddles left by his industry. He stumbled in the holes of the ruined grass plot. He ran blindly against the fence. अब squelched, squelched का मतलब क्या होता है? The sound of your feet when you're walking in wet mud. जब बहुत ज़्यादा गीली मिट्टी होती है और जब आप उसके ऊपर पच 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 करके चल रहे हो तो ये पच पच की जो आवाज़ है उसे हम स्क्वील्ड, स्क्विल्च्ड कहते हैं। पडल्स क्या होते हैं? A small pool of rain water on the ground. अगर ग्राउंड में कोई ज़मीन में कोई गड्ढे हैं मिट्टी वाले, उसमें बारिश का पानी जब भर जाता है तो उन भरे पानी, मिट्टी और पानी के भरे हुए गड्ढों को आप पडल्स कहते हैं। ओके, तो अब कैप्टन हेगबर्ट को ऐसा लग रहा था मैं इस पिंजरे से बाहर निकलूं यानी सिचुएशन से बाहर निकलूं। उन्होंने जैसे कि कोई इंडस्ट्री बना रखी थी अपने घर के, अ, फ्रंट गार्डन में, क्योंकि हर जगह वो गा-, मड मिट्टी खोदते ही रहते थे और बारिश के पानी उनमें भर जाने की वजह से वो इधर उधर तेज़ तेज़ गुस्से में वॉक कर रहे थे, जिसकी वजह से पच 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 गीली मिट्टी की जो आवाज़ थी वो वहाँ पे सुनाई दे रही थी। और वो फेंस यानी घर के बाहर जो इस तरीके की ऐसी लकड़ी की फेंस बनी होती है, उस फेंस से इधर से उधर, उधर से इधर बहुत तेज़ तेज़ ब्लाइंडली यानी अंधाधुंध वॉक कर रहे थे गुस्से में। Here, steady a bit, said the man at the gate, gravely, stretching his arm over and catching him by the sleeve. Steady का मतलब क्या होता है? टू स्टॉप, रुकना। और ग्रेवली का मतलब क्या होता है? सीरियसली। ओके, तो अब कैप्टन हेगबर्ट इधर से उधर तेज तेज वॉक करते हैं एंड जो ये स्ट्रेंजर बहरूपी आदमी है वो जो गेट के बाहर खड़ा है इस वक्त, बहुत सीरियसली अपना आर्म मतलब यानी उस फेंसिंग के ऊपर कैप्टन हेगबर्ट को हाथ से पकड़ के बोलता है, अरे स्टेडी रुक जाओ, इतनी तेज तेज उधर उधर मत भागो। वो गेट के इस तरफ खड़ा है फेंस के और उस तरफ कैप्टन हेगबर्ट है, लेकिन वो ऊपर से हाथ ऐसे करके उनको पकड़ता है। Somebody has been trying to get at you. Hello, what's this rig you've got on? Storm canvas, by George. He had a big laugh. Well, you're a character. अब रिग का मतलब क्या होता है? थिंग, यानी कोई चीज़। और ये स्टॉर्म कॉन्वर्स क्या था? यानी वो हल्की क्वालिटी के कपड़े का जो सूट, अजीब सा जो, अ, बारिश में जब तूफान आता है उस वक्त जो हम कपड़ा लगाते हैं उस तरीके के कपड़े का जो अजीब सा हल्की क्वालिटी का सूट जो पहना था कैप्टन हेगबर्ट ने, ये उस स्टॉर्म कैनवस सूट की बात हो रही है।
तो अब ये स्ट्रेंजर आदमी कैप्टन एगबर्ट से कहता है कि भाई हेलो भाई, कि तुमने क्या अजीब सी चीज़ पहनी हुई है और अजीब सा तुमने ये ड्रेस पहना हुआ है, और उनका मजाक उड़ाते हुए बहुत तेज़ हंसता है और कहता है तुम तो बहुत बड़े कैरेक्टर हो भाई, यानी तुम तो एक नंबर के नमूने टाइप के इंसान हो। तो वो स्ट्रेंजर सडनली अब कैप्टन का मजाक उड़ाने लगता है। Captain Hegbert jerked himself free and began to back away shrinkingly. For the present, he muttered in a crestfallen tone. अब श्रिंकिंगली का मतलब क्या होता है? श्रिंक होना है ना, सिकुड़ जाना। To move back because you are feeling small in front of someone. जब आप पीछे की तरफ हो जाते हो क्योंकि आपको कहीं ना कहीं सिकुड़ जा रहे हो, आपको शर्म आ रही है, एम्बेरस हो रहे हो सामने वाले की वजह से, क्योंकि शायद सामने वाले ने आपका मजाक उड़ाया है या शायद आप, आपको बहुत छोटा फील कराया है। क्रेस्ट फॉलन का मतलब क्या होता है? सैड एंड डिसअपॉइंटमेंट। जब आप बहुत डिसअपॉइंट होते हो, बहुत गुस्सा होते हो और आपको साथ ही साथ बुरा भी लगता है। तो कैप्टन हेगबर्ट ने इस मजाक वाली बात को सुन के उस स्ट्रेंजर से खींच के अपनी स्लीव को छुड़वाया, क्योंकि उसने इस तरीके से उसे पकड़ा हुआ था, तो अपने आप को छुड़वाया और धीरे से बोला फॉर द प्रेजेंट, यानी मैंने अभी के लिए सिर्फ ये पहना हुआ है, that means कल जब मेरा बेटा आएगा तो मैं नए कपड़े और अच्छे कपड़े पहनूंगा। और कहीं ना कहीं उनको बहुत एम्बेरस, कुछ शर्म फील हो रही थी क्योंकि उसने मजाक उड़ाया हुआ था कैप्टन का। What's the matter with him? The stranger addressed Bessie with the utmost familiarity in a deliberate explanatory tone. I don't want to startle the old man. अब startle का मतलब क्या होता है? किसी को सरप्राइज कर देना। अब सडनली ये जो स्ट्रेंजर है ये बेसी से इस तरीके से बात करता है जैसे बहुत फेमिलियर है, बहुत अच्छे से जानता है बेसी से। तो बेसी से बोलता है भाई क्या प्रॉब्लम क्या है इस आदमी के साथ, और इस तरीके से बोलता है कि मैं इसको सरप्राइज नहीं करना चाहता था यहाँ पर आके, बट अजीब सा क्यों बिहेव कर रहा है ये इतना ये आदमी आज। He lowered his voice as though he had known her for years. I dropped into a barber's on my way to get a two-penny shave, and they told me there, there he was something of a character. The old man has been a character all his life. फिर वो अपनी आवाज़ थोड़ी धीमी करता है और ऐसे बात करता है बेसी से जैसे वो उसको सालों से जानता है, और कहता है कि मैं तो बस कहीं से आया, मतलब सामने सी की तरफ से आया और सामने मेरे को बार्बर, यानी वही वाला बार्बर, वही वाला नाई जो हमेशा इस ओल्ड कैप्टन हेगबर्ट की बात करते रहता है, कहता है मैं तो बस दो पेनी, यानी ये कॉइन्स होते हैं ब्रिटेन में, कहता है मैंने दो पेनी की मैं तो शेव बनाने के लिए उस नाई के यहाँ गया, एंड फिर उसने मुझे बताया कि एक अजीब तरीके का नमूना आदमी यहाँ पर है जिसका नाम कैप्टन हेगबर्ट है, जो सालों से अपने बेटे को ढूंढ रहा है, ये वो, और बस, और ये जो आदमी है पूरे लाइफ से इस अजीब सा कैरेक्टर ही, अजीब सा नमूना टाइप का आदमी है, और उसने मुझे पूरी कहानी बताई और मुझे समझ में आ गया, तो फिर मैं आ गया यहाँ पे उनको मिलने।
Captain Hegbert, daunted by the allusion to his clothing, had retreated inside, taking his spade with him, and the two at the gate, startled by the unexpected slamming of the door, heard the bolts being shot, the snapping of the lock, and the echo of an affected gurgling laugh within. अब पहले मीनिंग्स देख लेते हैं। डॉन्टेड का मतलब क्या होता है? डिस्करेज्ड एंड फील लो। जब इंसान बिल्कुल डिस्करेज हो जाता है, हिम्मत नहीं बचती उसके अंदर, बहुत वो लो फील करता है क्योंकि कहीं ना कहीं उसको शर्मनाक महसूस कराया गया किसी के द्वारा। अल्यूजन का मतलब होता है अ हिंट, यानी कोई सिग्नल मिलना, कोई हिंट मिलना, क्लू मिलना। गर्गलिंग लाफ का मतलब क्या होता है? To make a sound like water flowing through a narrow space. Gurgling उस हंसी को बोलते हैं जिसमें ऐसी आवाज़ आती है कि जैसे बहुत पतली सकरी सी गली से बहुत पानी बह रहा है तेज तेज, ऐसे गड़गड़ गड़गड़, ऐसे अपन कुल्ले करते हैं ना गले वाले, वैसे वाले गागल वाले, वैसी गर्गलिंग हंसी, उसे हम गर्गलिंग लाफ कहते हैं। तो अब कैप्टन हेगबर्ट बहुत ज़्यादा लो फील कर रहे थे, शर्मनाक फील कर रहे थे। क्यों? क्योंकि उनको स्ट्रेंजर ने ऐसी हिंट दे दी थी कि आपने तो भाई बहुत गंदे से कपड़े पहने हुए हैं, इसलिए वो अपनी स्पेड यानी अपना फावड़ा लेकर जो था वो वहाँ से चले गए अंदर अपने गेट के अंदर। और जो दोनों बाहर खड़े थे बेसी और स्ट्रेंजर, वो सडनली बहुत सरप्राइज और शॉक हो गए क्योंकि कैप्टन हेगबर्ट ने बहुत गुस्से में डोर, अपने घर का दरवाज़ा स्लैम किया, ने दरवाज़ा तेज़ी से धड़ाम करके बंद किया और अंदर से गेट्स, शॉर्ट्स, लॉक, बोल्ट जो है वो लॉक होने की उनको बाहर आवाज़ आ रही थी और अंदर से उनको आवाज़ आ रही थी कि आ, मतलब बाहर खड़े होकर अंदर से उनको आवाज़ आ रही थी कि अंदर कोई गर्गल होके ना गड़गड़ाहट करके अजीब से कोई हंस रहा है। तो वो कैप्टन हेगबर्ट ही पागलों जैसे अंदर हंस रहे थे। I don't want to upset him, the man said after a short silence. अब इतनी अंदर से तेज़ तेज़ आवाज़ आ रही थी दरवाजे गेट बंद करने की, तो दो मिनट चुप रहने के बाद वो स्ट्रेंजर बेसी से कहता है कि मैं उनको अपसेट करना है ना, उनको दुखी करना नहीं चाहता था। What's the meaning of all this? He isn't quite crazy. और वो कहता है कि ये सब बिहेवियर का क्या मतलब है, क्या ये आदमी क्रेजी है, पागल है? तो ये सारी चीज़ें स्ट्रेंजर मैन जो था वो बेसी से बोलता है। He has been worrying a lot time about his lost son, said Bessie in a low apologetic tone. अब बेसी अपने मकान मालिक के इस बिहेवियर से माफ़ी वाली टोन में, ऐसे माफ़ी मांगने वाली टोन में बोलती है, अरे बेचारा आदमी काफ़ी सालों से अपने लॉस्ट सन यानी गुम हुए गुमशुदा बेटे की तलाश में है, तो बस बेचारा इस तरीके की हरकतें करता है। Well I am his son. अब यहाँ बड़ी अजीब सी चीज़ हुई, वो जो स्ट्रेंजर मैन है वो वो ऐसी चीज़ बोल देता है कि बेसी शॉक्ड। वो बोलता है मैं ही तो उसका बेटा हूँ। Harry, she cried and was profoundly silent. Profoundly का मतलब डीपली, बहुत गहराई से। वो कहती है हैरी, और एकदम शांत हो गई वो ऐसा बोल के कि तुम हैरी हो।
Know my name? Friends with the old man. हाँ, तो स्ट्रेंजर बोलता है कि तुम्हें मेरा नाम मालूम है, तुम क्या दोस्त हो क्या इस ओल्ड मैन की, यानी कैप्टन एगबर्ट की। He is our landlord, Bessie faltered out, catching hold of the iron railing. Faltered का मतलब to move slowly with without any confidence. जब आप धीरे धीरे वॉक करते हो और ऐसे वॉक करते हो कि आपके अंदर कोई एनर्जी, कोई कॉन्फिडेंस नहीं बचा, क्योंकि समा आप शॉक में हो। तो बेसी बोलती है वो हमारे लैंडलॉर्ड है, यानी हमारे मकान मालिक हैं, और धीरे धीरे इस तरीके से अपने आप को संभालती हुई आयरन रेलिंग को, लोहे की सरियों को पकड़ती, क्योंकि वो कहीं ना कहीं शॉक में ये बात सुन के कि हैरी आ गया है। Owes both them rabbit hutches, does he? Commented young Hagberd scornfully. Just the thing he would be proud of. Scornfully का मतलब क्या होता है? Showing disgust. जब आप इस तरीके से बात करते हो कि किसी चीज़ को लेकर आप बहुत डिस्गस्टिंग फील करते हो कि अरे ये बकवास चीज़, ऐसे। तो अब ये जो यंग हैगबर्ड है, इसको यंग यानी जवान हैगबर्ड इसलिए बोला गया क्योंकि अभी अपने आप को हैरी बोल रहा है, यानी कैप्टन का बेटा, तो इसलिए अब इसको यंग हैगबर्ड बोला जा रहा है चैप्टर में। रैबिट हचेस क्या होते हैं? जो रैबिट को रखने का पिंजरा होता है, उसका जो घर होता है, उसको हम हच कहते हैं। तो अब यहाँ पर बहुत घमंड दिखाते हुए ये स्ट्रेंजर जो खुद को हैरी कहता है, ये बोलता है कि ये जो दो कॉटेजेस हैं, ये उन, उनका मजाक उड़ाते हुए कहता है कि जो पालतू रैबिट्स को रखने का जो ये छोटा सा झोपड़ा, जो छोटा सा घर है, ये इनका है, इस ओल्ड मैन है कैप्टन एगबर्ट का है, और मेरे ख्याल से तो ये वही दो चीज़ें होंगी जिसके लिए इनको बहुत ज़्यादा अपने ऊपर गर्व महसूस होता होगा कि हाँ ये दो चीज़ें मेरी हैं। Can you tell me who is that chap coming tomorrow? फिर स्ट्रेंजर जो है बेसी से पूछता है क्या तुम बता सकती हो कि कौन सा वो चैप यानी कौन सा वो लड़का है जो कल आने वाला है, जिसके बारे में अभी अभी कैप्टन हेगबर्ट मुझे बोल के गए कि वो कल आएगा, तो कौन आने वाला है भाई कल? You must know something of it, I tell you it's a swindle on the old man, nothing else. Swindle का मतलब क्या होता है? To get money from someone by cheating them. जब आप किसी से पैसा ऐंठते हो, उनके साथ फ्रॉड करके, उनके साथ चीटिंग करके, उसे हम स्विंडल कहते हैं। तो स्ट्रेंजर बेसी से कहता है कि और कुछ नहीं, कोई बहरूपिया बेवकूफ़ आदमी पैसे ऐंठने के चक्कर में कोई देखना कल आ जाएगा और ओल्ड मैन को लूट के चला जाएगा, और कोई नहीं आने वाला, मैं ही उनका बेटा हूँ, हैरी हूँ, जो आज आया हूँ मैं। She did not answer, helpless before an insurmountable difficulty, appalled before the necessity, the impossibility and the dread of an explanation in which she and madness seemed involved together. Insurmountable का मतलब क्या होता है? Impossible to solve a problem. जब आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पा रहे हो। अपॉल्ड का मतलब shocked by somebody very much, जब आप किसी को देख के बहुत ज़्यादा शॉक हो जाते हो। ड्रेड का मतलब क्या होता है? To be worried about something, जब आप किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा वरिड, टेंशन में आ जाते हो। अब इतनी सब बातें सुन के स्ट्रेंजर की बेसी कुछ भी नहीं बोलती, क्योंकि वो बहुत कमज़ोर महसूस कर रही है, हेल्पलेस महसूस कर रही है, क्योंकि वो एक ऐसी सिचुएशन में थी जिसको वो सॉल्व ही नहीं कर पा रही और वो कहीं ना कहीं थोड़ी शॉक्ड भी है और उसे ऐसा लगता है कि वो वो टेंशन में है और उसको ऐसा लगता है कि वो खुद और ये जो पागलपन वाली सिचुएशन जो इस वक्त आ गई है, वो खुद और इस पागलपन वाली सिचुएशन में वो दोनों ही साथ में कहीं ना कहीं खड़े हैं और उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे, कि कौन हैरी है, कौन सच्चा है, कौन झूठा है। Oh I am so sorry she murmured. वो धीरे से बोलती है अच्छा ओके I am sorry. पता नहीं उसको कुछ समझ नहीं आया तो उसने I am sorry बोल दिया उसको। What's the matter? He said with serenity. You needn't be afraid of upsetting me. It's the other fellow that'll be upset when he least expects it. I don't care a hang, but there will be some fun when he shows his mug tomorrow. Serenity का मतलब क्या होता है? कामली, यानी आराम से। हैंग का मतलब यहाँ पर है अ बिट, यानी ज़रा सा भी नहीं। और मग का मतलब मग वो पीने वाला मग नहीं, यहाँ पे मग का मतलब है समबडीज फेस, यानी किसी के चेहरे को यहाँ पर मग बोला गया है। तो अब ये स्ट्रेंजर जो है, जो खुद को हैरी कह रहा है, ये बेसी से कहता है कि आखिर मैटर क्या है। उसने आराम से पूछा कि क्या मैटर है भाई, इतनी कंफ्यूजन क्यों है, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है कि भाई मैं अपसेट हो जाऊंगा तो इस बात को लेके तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। वो जो दूसरा फेलो, जो बहरूपिया इंसान, जो बेसिकली कल आने वाला है या जिसका इंतज़ार कैप्टन कर रहे हैं, जो बेवकूफ़ बना सकता है कैप्टन हेगबर्ट को, अपसेट तो वो होएगा क्योंकि वो एक्सपेक्ट भी नहीं करेगा कि वो अगर आ, आ भी जाएगा यहाँ पर तो उसके साथ कैसा बिहेव करेंगे कैप्टन, क्योंकि मैं असली हैरी होने के बाद मुझे ऐसा बिहेवियर मिल रहा है कैप्टन की तरफ से, तो सोचो कोई बहरूपिया जो कल या कभी परसों नरसों जब भी आए, वो अगर आ जाए अपने आप को हैरी बोलते हुए, तो सोचो कि मतलब वो कितना ज़्यादा अपसेट हो जाएगा कैप्टन के बिहेवियर को देख के। और स्ट्रेंजर कहता है कि मैं ज़रा सा भी इस आदमी की कोई केयर वेयर नहीं करता हूँ, और आ, पर लेकिन जब कल वो बहरूपी आदमी आके अपना चेहरा दिखाएगा, अपना मग यानी अपना चेहरा दिखाएगा, तो बहुत मज़ा आएगा क्योंकि कैप्टन उसके साथ भी ऐसा ही बिहेव करेंगे। I don't care that for the old man's pieces but right is right. तो वो कहता है मैं कैप्टन हेगबर्ट की कोई चीज़ों की कोई चिंता नहीं करता, पर जो सही है तो सही है, यानी मैं हैरी हूँ तो मतलब मैं हैरी हूँ। You shall see me put a head on that coon whoever he is. अब कून क्या होता है? A term used to insult someone. Basically coon एक एनिमल होता है, ब्लैक कलर का होता है, और जब आप किसी को कून कह रहे हो यानी उसको आप गाली दे रहे हो, उसकी आप इंसल्ट कर रहे हो। तो यहाँ पे स्ट्रेंजर कहता है कि कि यहाँ यहाँ तो आप समझ लेना जो भी कल वो आएगा वो कून बराबर ही होगा, क्योंकि वो आएगा और उसके साथ भी ऐसा बिहेवियर होगा और वो तो झूठा आदमी है, सच्चा तो मैं हूँ।
He had come nearer and towered above her on the other side of the railings. अब कॉटेज के अंदर रेलिंग में वहीं गेट पर अंदर बेसी खड़ी है और रेलिंग के जस्ट बाहर सड़क पे उनके कॉटेज के बाहर ये स्ट्रेंजर मैन खड़ा और वहीं से खड़े होकर बेसी से बातें कर रहे हैं। अब वो बात करते करते बहुत पास आ गया है उन आयरन रेलिंग्स के और ऑलमोस्ट बेसी के ऊपर चढ़ के ऑलमोस्ट बात कर रहा है वो उससे। और ही ग्लैंस्ड एट हर हैंड्स और वो उसके सुंदर हाथ देखता है। He fancied she was trembling, and it occurred to him that she had her part perhaps in that little game that was to be sprung on his old man tomorrow. अब ट्रेम्बलिंग का मतलब क्या होता है? शेकिंग यानी कांपना। अब क्योंकि ओल्ड ये जो स्ट्रेंजर है उसके पास आ रहा है तो वो कहीं ना कहीं घबरा रही है और उसके हाथ कांप रहे हैं। और स्ट्रेंजर को उसको देख के ऐसा लगता है कि ये बेचारी कहीं ना कहीं इस ओल्ड मैन कैप्टन हेगबर्ट के ये tomorrow मेरे बेटा आएगा, tomorrow मेरा बेटा आएगा की कहानी में शामिल है, यानी उसका साथ देती है कि हाँ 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 तो आपका बेटा कल आएगा। He had come just in time to spoil their sport. और ऐसा लग रहा है कि फालतू में हैरी, असली हैरी आ गया और उनका ये जो कहानी जो मज़े में है बेसी और कैप्टन हेगबर्ट की बेवकूफ़ वाली जो कहानी है उसका, उसको मज़ा ख़राब करने आ गया है वो रियल हैरी, उसको ऐसा लगता है। He was entertained by the idea, scornful of the baffled, baffled plot. But all his life he had been full of indulgence for all sorts of women's tricks. She really was trembling very much. Her wrap had slipped off her head. Meanings देखते हैं। Scornful का मतलब क्या होता है? Showing disgust and anger. जब आप कोई चीज़ के लिए डिस्गस्टिंग फील करते हो, कह रहे कितनी डिस्गस्टिंग चीज़ और एंग्री भी हो साथ ही साथ। बाफल्ड का मतलब कंफ्यूज्ड होना। इंडल्जेंस का मतलब क्या होता है? The state of mind when you do whatever you like. जब आपका दिमागी हालत ऐसी हो जाती है कि आप वो वही करते हो जो आपको अच्छा लगता है बस, और कुछ नहीं। तो कहीं ना कहीं ये जो ओल्ड मैन था वो एंटरटेन हो रहा था इस आइडिया से और गुस्सा भी था, उसको इरिटेशन भी हो रही थी कि क्या कंफ्यूजिंग सी ये सिचुएशन बन गई अभी। और पूरी ज़िंदगी उसने हमेशा वही किया है जो उसको अच्छा लगा है, स्ट्रेंजर मैन। और बहुत सारी विमेंस ट्रिक्स यानी बहुत सारी लड़कियों को उसने फंसाया भी है और बहुत सारी लड़कियां उसके पीछे भी हमेशा अट्रैक्टेड रहती हैं उससे। एंड, अ, वो देख रहा था कि जो बेसी सामने खड़ी है वो कहीं ना कहीं ट्रेम्बल हो रही है, घबरा रही है, उसके हाथ शेक हो रहे हैं और उसके सर पे जो रैप यानी हो सकता है उसने वाइट कलर का कोई दुपट्टा या स्कार्फ ऐसे पहना हुआ था, वो उसके सर से भी फिसल गया है। पुअर डेविल ही थॉट। और उसके बाद जो स्ट्रेंजर है वो मन में सोचते कि वो राक्षस कहीं का हैरी, या हो सकता है वो कुछ, अ, सोच रहा है कैप्टन हेगबर्ट के बारे में कि कितना राक्षस आदमी है, कि कितनी बेवकूफ़ों वाली बात में इस बेचारी लड़की को भी फंसा दिया है। Never mind about the chap, I dare say he'll change his mind before tomorrow.
But what about me? I can't loaf about the gate till the morning. तो डेयर से का मतलब क्या होता है? टू बी श्योर, जब आप चीज़ों को लेकर बिल्कुल श्योर हो कि हाँ ऐसा ही होगा। और लोफ का मतलब क्या होगा? To spend time doing nothing, जब आप अपना टाइम व्यर्थ में ही गंवाते हो और कुछ नहीं कर रहे हो, बस टाइम किल कर रहे हो, टाइम पास कर रहे हो। तो अब स्ट्रेंजर मैन बेसी से बोलते हैं चलो कोई चिंता मत करो, ये बूढ़े आदमी की कोई, ये चैप यानी बूढ़े आदमी की तुम फिक्र मत करो, वो तो है ही पागल आदमी, लेकिन मैं इस बात को लेके बिल्कुल श्योर हूँ कि कल होने से पहले वो अपना माइंड चेंज कर लेगा, यानी बिलीव करने लगेगा कि हाँ मैं ही उसका सच्चा और असली बेटी बेटा हैरी हूँ। कि अभी तक उसने ये बात बताई नहीं है उनको, लेकिन उसको ऐसा लगता है कि जब मैं अभी बताऊंगा तो वो मान जाएगा। बट वो कहता है मेरा क्या होगा भाई, भाई जब तक वो मान नहीं रहा कैप्टन हेगबर्ट कि मैं ही उनका बेटा हैरी हूँ, तब तक मैं क्या करूँ, इधर गेट के बाहर, तुम लोगों के दरवाजे के बाहर ऐसे टाइम पास करता रहूँ, क्या करूँ, कुछ भी तो नहीं कर रहा हूँ, कब मानेगा वो। She burst out, it is you, you yourself that he is waiting for. It is you who come tomorrow. अब सडनली ये सब बातें सुन के स्ट्रेंजर की बेसी बहुत गुस्सा होती है और कहती है कि वो तुम ही हो, तुम ही वो इंसान हो जिसके लिए वो इतने सालों से इंतज़ार कर रहा है और वो तुम्हारा ही, यानी बेसिकली अपने बेटे हैरी का ही इंतज़ार कर रहा है और उसे उम्मीद है कि कल tomorrow मेरा बेटा ही आएगा। He murmured, oh it's me, blankly and they seem to become breathless together. वो कहता है कि मैं सच में वो मेरे अपने बेटे का ही इतने दिनों से इंतज़ार कर रहा है, और बिल्कुल ब्लैंक हो जाता है, उसको समझ ही नहीं आता कि मैं क्या बोलूँ, और दोनों ही जैसे दोनों बेसी की और स्ट्रेंजर की जैसे सांसें वहीं थम जाती हैं। Apparently, he was pondering over what he had heard. Then, without irritation but evidently perplexed, he said, basically वो पॉन्डर कर रहा था, यानी पूरा थिंक कर रहा था, पूरा सोच रहा था कि मैंने अभी भी क्या सुना, लेकिन बिना किसी इरिटेशन के, पर वो कहीं ना कहीं कंफ्यूज्ड तो था ही कि मैंने क्या सुना। और फिर वो बोलता है I don't understand, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। I hadn't written or anything. कहता है मैंने तो कोई लेटर वेटर नहीं लिखा अपने फादर को कि मैं आ रहा हूँ या क्या, तो फिर वो मेरा इंतज़ार क्यों कर रहे हैं। It's my chum who saw the paper and told me this very morning. What? अब चम का मतलब क्या होता है? क्लोज फ्रेंड, कोई बहुत क्लोज फ्रेंड का ही आपका दोस्त है। तो कहता है मैंने तो कोई लेटर वेटर नहीं लिखा अपने फादर को कि मैं आ रहा हूँ कि क्या, ये तो मेरा बहुत करीबी एक दोस्त था, उसने सुबह सुबह न्यूज़पेपर में पढ़ा कि भाई तुम्हारे फादर जो हैं तुम्हारे लिए इतने इश्तेहार एडवर्टीजमेंट लिख रहे हैं और तुम्हारे ढूंढने के लिए, तो बस उसकी बात सुन के मैं बस आ गया यहाँ पे।
He bent his ear, she whispered rapidly, and he listened for a while, muttering the words yes and I see at times. Then, but why won't today do? He queried at last. Queried का मतलब क्या होता है? आस्क्ड, किसी से कुछ पूछना। तो फिर उसने अब वो पूरी कहानी बता रही है बेसी, आ, किसको, इस स्ट्रेंजर को, कि कैसे उनका बेटा घुमा था, कैसे क्या, पूरी जो भी इसको पूरी स्टोरी मालूम है। तो उसने अपना कान झुकाया बेसी की तरफ और फिर वो फुसफुसाती है पूरी वो बातें जो सब उसको कैप्टन हेगबर्ट के बारे में मालूम है। और बीच बीच में जो स्ट्रेंजर है वो बोलता है यस, अच्छा, ओके, आई सी, ऐसे ऐसे वर्ड्स, छोटे छोटे वर्ड्स बीच बीच में बोलता है। और फिर वो बोलता है कि but why won't today do, कहता है कि जिस tomorrow, जिस कल के लिए कैप्टन हेगबर्ट इंतज़ार कर रहे हैं कि कल मेरा बेटा आएगा, वो कल समझो आज है, मानो कल जो बीता हुआ कल है, वो वो तब भी अपने बेटे के लिए इंतज़ार कर रहे थे और बोलेंगे कि, बोलते होंगे कि कल मेरा बेटा, यानी आज मेरा बेटा आएगा, तो समझो वो कल आज है ना, मैं आ गया ना आज। और फिर ये चीज़ उसने पूछी बेसी से। You don't understand me, she exclaimed impatiently. The clark streak of light under the clouds died out in the west. अब वो बहुत बेसब्र हो जाती है और वो कहती है कि तुम्हें मेरी बात समझ ही नहीं आ रही, और इतनी देर हो गई है वहाँ पे उन लोगों को बात करते हुए, तो कहीं ना कहीं आसमान में जो काले बादल हैं वो छा गए हैं और सूरज ढल गया है, यानी शाम का समय अब हो रहा है। Again he stooped slightly to hear better and the deep night buried everything of the whispering woman and the attentive man, except the familiar contiguity of their faces with its air of secrecy and caress. Stooped का मतलब क्या होता है? टू बेंड फॉरवर्ड, यानी आगे की तरफ झुकना। कॉन्टिग्विटी का मतलब क्या होता है? Being very next to someone, जब आप किसी के बहुत करीब आ जाते हो, बहुत पास बैठ के बात करते हो। कारेस का मतलब क्या होता है? To touch somebody in a loving way, जब आप किसी को टच करते हो लविंग वे से, उसे आप कारेस कहते हो। तो अब शाम ढल गई है और फिर से ये स्ट्रेंजर मैन बेसी की तरफ झुकता है, कहीं ना कहीं उसको हल्का सा टच करता है, उससे बातें करता है और उससे पूरी सब बातें आ, सुनता है और वो पूरा फुसफुसाटी है, फुसफुसाहट करके, विस्परिंग करके उसको पूरी स्टोरी बताती है कैप्टन हेगबर्ट की, और वो बिल्कुल अटेंटिव होके, यानी बहुत ध्यानपूर्वक उसकी पूरी बातें सुनता है। इस रात के अंधेरे में कुछ भी नहीं दिख रहा, सिर्फ उन दोनों के फेसेस दिख रहे हैं, एक दूसरे को उनको, उन्हें अपने चेहरे दिख रहे हैं और आ, कहीं ना कहीं वो लोग बहुत इंटीमेट हो गए, काफ़ी क्लोजली वो लोग बैठे हैं, बात कर रहे हैं और वो पूरी बातें सुन रहा है बेसी की। अब बेसिकली ये स्ट्रेंजर मैन अभी अभी बेसी को मिला है, but somehow they are intimate. He squared his shoulders. The broad brimmed shadow of a hat sat caval-, uh, cavalierly on his head. अब स्क्वायर्ड का मतलब क्या होता है?
To move back your shoulders and make your back straight, यानी अब आप पीछे हो गए हो और आपने अपने शोल्डर्स सीधे कर लिए और अपनी बैक यानी अपनी पीठ को भी स्ट्रेट कर दिया है। कैवेलियरली मतलब केयरलेसली यानी ऐसे ही। ओके, तो अब पूरी बात सुन ली है स्ट्रेंजर ने और अब वो पीछे हो गया है, अपने शोल्डर्स पीछे कर लिए, बैक उसने अपनी स्ट्रेट कर ली है और एक हैट पहनी हुई है उस स्ट्रेंजर ने जो कि बहुत केयरलेसली यानी कुछ भी ऐसे आड़ी टेढ़ी उसने बस ऐसी रखी हुई है। और उसकी जो ब्रिम है, ब्रॉड ब्रिम्ड यानी जब इस तरीके की बड़ी ब्रिम वाले जो हैट होती है उसका जो शैडो है वो नीचे ज़मीन पे दिख रही है इतनी बड़ी हैट की। ऑकवर्ड दिस, हाँ, ही अपील्ड टू हर। अपील्ड का मतलब क्या होता है? To be attractive to somebody. जब आप किसी के लिए अट्रैक्टिव हो यानी कि आपको ऐसा लग रहा है कि सामने वाला मुझसे अट्रैक्ट हो रहा है, तो कहीं ना कहीं वो बेसी को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर चुका था। और फिर वो कहता है कि कितनी ऑकवर्ड है यार, ये कितनी अजीब बात है कि एक बेवकूफ़ आदमी अपने बेटे के लिए सालों से इंतज़ार कर रहा है जो कभी आ ही नहीं रहा। Tomorrow, well well, never heard tell of anything like this, it's all tomorrow then without any sort of today as far as I can see. तो कहता है कि मैंने कभी इतनी अजीब बात कभी भी अपनी लाइफ में नहीं सुनी कि कल मेरा बेटा आएगा, कल मेरा बेटा आएगा, बट वो कल जिसके लिए वो इंतज़ार कर रहा है वो आज ही तो है, क्योंकि आज उनका बेटा यानी कि मैं हैरी हैगबर्ट आ गया हूँ। She remained still and mute. ये सब बातें सुन के स्ट्रेंजर की वो वहीं पर रहती है, हिलती नहीं और म्यूट यानी बिल्कुल चुपचाप रहती है। And you have been encouraging this funny notion, he said. Notion यानी बिलीफ यानी कोई मान्यता। और फिर वो बेसी से कहता है कि और तुम इन इस सब बेवकूफ़ों वाली बातों में कैप्टन हेगबर्ट की तुम भी उन, उनके उनका यकीन करती हो, तुम उनका साथ देती हो, उनको एनकरेज करती हो, उनको तुम समझाती नहीं हो। I never contradicted him. तो बेसी कहती है कि मैंने उनको इनकरेज किया पर मैंने कभी उनको कॉन्ट्राडिक्ट नहीं किया, यानी to say that something is not true, किसी को ये बोलना कि नहीं नहीं आप जो सोच रहे हो, जो आपने उम्मीद लगा रखी है वो गलत है। वो कहती है मैंने कभी उनको ऐसा नहीं बोला कि भाई आप जो उम्मीद लगा बैठे हो अपने बेटे के लिए वो गलत है, क्योंकि आपका बेटा कभी नहीं आने वाला। वाई डिडंट यू? तो स्ट्रेंजर बोलता है कि तुमने उनको सच्चाई क्यों नहीं बताई? What for should I? She defended herself. It would only have made him miserable. He would have gone out of his mind. तो कहती है मैं करूँ तो क्यों करूँ भाई, मैं क्यों उनको बोलूँ कि आप ऐसा मत सोचो, आपका बेटा कभी नहीं आने वाला। वो अपना अपने आप को डिफेंड करती है, अपने बचाव में कहती है कि अगर मैं उनसे ऐसा बोलूँगी तो ये सिर्फ मिजरेबल ही हो जाएंगे, वो और पागल हो जाएंगे। He will go out of his mind, वो अपना दिमागी आपा खो बैठेंगे, जो कि ऑलरेडी वो एक बार ऐसा करके देख चुकी है। कैप्टन एगबर्ट पगला गए थे उस time. His mind, he muttered and heard a short nervous laugh from her. तो स्ट्रेंजर कहता है अरे उनका दिमाग, ओके ओके, और फिर वो सुनता है कि बेसी भी धीरे से हंसती है कि हाँ वो तो थोड़े गॉन केस हैं, पगले हैं थोड़े।
Where was the harm? Was I to quarrel with the poor old man? It was easier to half believe it myself. Quarrel यानी टू फाइट, किसी से लड़ना। तो बेसी कहती है कि अब इसमें हार्म ही क्या है, इसमें कोई बुराई क्या है, अब मैं क्या उस आदमी से, बूढ़े आदमी से लड़ूं जब जो कि आ-, आ-, आधा पागल है, उससे मैं लड़ूं, उससे क्या बहस करूं मैं। इससे अच्छा तो यही था कि मैं इसको आधी अधूरी उनकी बात खुद ही बिलीव कर लूं कि हाँ सही है, ताकि शांति बनी रहे। Ah, he medi- meditated intelligently. I suppose the old chap got around you somehow with his soft talk. You are a good-hearted. फिर वो ऐसे कहता है स्ट्रेंजर, हाँ हाँ ठीक है, मुझे तो ऐसा लगता है कि बूढ़े आदमी ने अपनी सॉफ्ट टॉक यानी अपनी चुपनी चुकड़ी बातों में तुम्हें इसलिए लेके आ गया क्यों, क्योंकि तुम्हें गुड हार्टेड, बहुत साफ दिल की लड़की हो, बस अपनी फालतू बातों में वो तुमको ले आता है। Her hands moved up in the dark nervously, and it might have been true. It was true. It has come. Here it is. This is the tomorrow we have been waiting for. और फिर वो धीरे से अंधेरे में अपना हाथ इस तरीके से नर्वसली उठाती, वो कहती है कि हाँ ये बात सच है और बिल्कुल सच है और ये बात सच हो गई है, यही तो है सच, और इसी कल का हम आज इंतज़ार, हम इतने सालों से इंतज़ार कर रहे थे। कैप्टन एगबर्ट और हम लोग जो इंतज़ार करते थे कि हाँ कल मेरा बेटा आएगा, कल इनका बेटा आएगा, इनका बेटा आएगा, वो कल आज आ गया है, आज तुम सच में आ गए हो। तो उनकी चुकनी चुपड़ी बातें नहीं थी, उनकी तो सच्ची ही बातें थी। वो उन्होंने जो उम्मीद लगा रखी थी आज वो उम्मीद सच हो गई है, उनके बेटे तुम आ गए हो। She drew a breath and he said good humouredly, ah, with the door shut. तो अब उसने, अ, जो बेसी थी, she drew a breath यानी उसने ऐसे किया, और फिर ये हँसते हुए ये स्ट्रेंज आदमी कहता है हाँ हाँ, जिस कल के लिए ये कैप्टन हेगबर्ट इंतज़ार कर रहे थे कि उनका बेटा आएगा, उनका बेटा आएगा, वो कल आज आ गया है और आज जब आया है तो उन्होंने अपने घर के दरवाजे बंद कर दिए हैं। I wouldn't care if and you think he could be brought round to recognise me. हाँ, what you could do it. फिर वो कहता है बेसी से कि और मेरे को तो खैर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन तुम्हें क्या लगता है कि तुम उनको हेल्प करोगी मुझे पहचानने में, मुझे रिकग्नाइज कराने में, और तुम्हें क्या लगता है तुम ये कर पाओगी? In a week you से, और अगर तुम कहो मुझसे कि हाँ एक हफ्ते में मैं कैप्टन हेगबर्ट को यकीन दिला दूँगी कि मैं ही उनका बेटा हूँ, अगर तुम मेरे लिए बोल दोगे कि, कि हाँ मैं उनका बेटा हूँ, हम्म, I dare say you could. Dare say यानी टू बी श्योर, जब आप किसी चीज़ को लेके बहुत श्योर हो। तो वो कहता है ठीक है मैं इस बात में श्योर भी हो जाता हूँ कि ठीक है तुम उनको यकीन दिला दोगी कि मैं ही उनका बेटा हैरी हूँ, but do you think I could hold out a week in this dead alive place? Not me. फिर, अ, स्ट्रेंजर कहता है कि ठीक है तुम उनको यकीन दिला दोगी कि मैं उनका बेटा हूँ, अच्छी बात है, लेकिन तुम्हें क्या लगता है कि मैं एक हफ्ते तक इस डेड अलाइव, इस मुर्दा जगह कोलब्रुक नाम की इस जगह में रहूँगा कि तो एक हफ्ते तक मैं क्या करूँगा? Not me, मैं तो नहीं रुक सकता भाई एक हफ्ते तक जब तक तुम उनको यकीन दिलाती रहो, भाई इतना तो नहीं रुक पाऊँगा इस जगह पे मैं।
I want either hard work or an all fired racket or more space than there is in the whole of England. I have been in this place though once before and for more than a week. फिर वो कहता है इससे अच्छा तो मैं कोई मेहनत का काम कर लूँ, यहाँ पे फालतू एक हफ्ता बैठने से तो अच्छा यही है। और आ, मैं इस जगह कोलब्रुक पहले भी एक बार आ चुका हूँ और तब मैं एक हफ्ते से ज़्यादा भी रुका हूँ। The old man was advertising for me then and a chum I had with me had a notion of getting a couple of quid out of him by writing a lot of silly nonsense in a letter. अब चम यानी कि आपका कोई क्लोज फ्रेंड, नोशन यानी कि कोई बिलीफ यानी किसी की कोई मान्यता, क्विड का मतलब पाउंड, मनी इन ब्रिटिश, जैसे इंडिया में मनी रुपीज होती है करेंसी, वहाँ की मनी ब्रिटिश में क्या है, पाउंड। तो वो कहता है कि ये जो ओल्ड, जब मैं पहले भी आया था, एक हफ्ते से ज़्यादा रुका था कोलब्रुक में, तो तब भी ये आदमी मेरे बारे में कोलचेस्टर से न्यूज़पेपर में इश्तेहार देता रहता था। और तब मेरा एक क्लोज़ फ्रेंड की ये मान्यता थी कि चलो एक लेटर लिख देता हूँ, नॉनसेंस सा बेवकूफ़ सा लेटर लिख देता हूँ और कुछ क्विड यानी कुछ पैसे कमा लूँगा इस ओल्ड मैन से मैं, और उस लेटर में लिख दूंगा कि आपका बेटा यहाँ कोलब्रुक में है और कुछ पैसे कमा लूँगा। तो, तो वो जो लेटर आया था वो ये लेटर था जो इसी के क्लोज फ्रेंड ने लिखा था। That lark did not come off though. Lark यानी to engage in harmless fun और मिसचीफ, जब आप कोई किसी को परेशानी ना पहुंचाने वाला फन करते हो, मिसचीफ या कोई मस्ती भरी कोई चीज़ करते हो, दैट इज़ अ लार्क। तो वो कहता है स्ट्रेंजर बेसी से कि वो जो मजाक किया था मेरे क्लोज फ्रेंड ने लेटर लिख के मेरे बारे में और भेजा था कैप्टन हेगबर्ट को, वैसे तो वो आ, आज तक उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि कोई पैसे वैसे नहीं मिले। We had to clear out and none too soon, none too soon, but this time I have a chum waiting for me in London and besides. तो वो कहता है बेसी से कि हमको इस चीज़ को बहुत जल्दी क्लियर करना पड़ेगा और बहुत जल्दी उनको समझाना पड़ेगा कि मैं ही उनका बेटा हूँ। और इस बार तो मेरा चम यानी मेरा कोई एक बहुत क्लोज फ्रेंड मेरा लंदन में वेट भी कर रहा है। और तो और इसके अलावा अब वो इतना बोल ही रहा रहा होता है स्ट्रेंजर, और Bessie Carville was breathing quickly, और ये सब बातें सुन के बेसी कार्विल बहुत तेज तेज सांस लेने लगती है। What if I tried a knock at the door, he suggested. और बोलते बोलते ही फिर स्ट्रेंजर बोलता है रुक के कि क्या होगा अगर मैं कैप्टन हेगबर्ट का दरवाज़ा खटखटाऊं अभी। ट्राई, she said. वो कहती है ट्राई करके देखो, एटलीस्ट तुम ट्राई तो करो। Captain Hegbert's gate squeaked and the shadow of his son moved on, then stopped with another deep laugh in the throat like the father's, only soft and gentle, thrilling to the woman's heart, awakening to her ears. तो फिर वो कैप्टन हेगबर्ट का जो कॉटेज के बाहर का जो दरवाज़ा है, जो लोहे का मेन दरवाज़ा है, वो धीरे से स्क्वीक स्क्वीक करके यानी उसकी गेट की आवाज़ खुलने की स्क्वीक होता है, उसको खोलते हुए अंदर जाता है।
और धीरे धीरे जाता है। उसकी अंधेरी रात में मूनलाइट में उसकी जो पूरी परछाई बेटे की वो पूरी ज़मीन पे पड़ती है और धीरे धीरे चलते चलते वो परछाई रुक जाती है, यानी बेटा रुक जाता है और फिर धीरे से हंसता है और ऐसे हंसता है, इतनी तेज़ हंसता है अजीब तरीके से कि ये हंसी, अजीब सी डरावनी हंसी एक वुमन के दिल को दहलाने के लिए, डराने के लिए काफ़ी थी। यानी उसकी अजीब सी हंसी सुन के बेसी थोड़ी घबरा गई। फिर क्या बोलता है ये रुक के और strange man, he isn't frisky is he? Frisky का मतलब होता है a mad person who is difficult to control, एक पागल व्यक्ति जिसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल काम है। तो वो कहता है कि मैं जा तो रहा हूँ दरवाज़ा खटखटाने, ये पागल आदमी तो नहीं है ना कहीं, मतलब ऐसा तो नहीं कि कोई चढ़ वढ़ जाएगा मेरे ऊपर, उसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। I would be afraid to lay hold of him, और मुझे डर है कि कहीं मैंने इसको पकड़ लिया तो मैं भी छोड़ूंगा नहीं इसको। The chaps are always telling me I don't know my own strength, और जो मेरे चैप्स हैं, जो मेरे दोस्त हैं, वो मुझे बोलते रहते हैं कि तुम्हें खुद को अपनी ताकत का अंदाज़ा नहीं है, तो अगर इसने मुझे कुछ किया तो मैं भी इसको लगाऊंगा थप्पड़। He is the most harmless creature that ever lived, she inter interrupted. और फिर बेसी ने इंटरप्ट किया, यानी दखल देते हुए कहा कि ये जो इंसान है कैप्टन हेगबर्ड, ये इस पूरी दुनिया का सबसे हार्मलेस क्रीचर है, यानी किसी को कोई परेशानी, कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकता, जो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा हार्मलेस क्रीचर है, तो तुम चिंता मत करो। You wouldn't say so if you had seen him chasing me upstairs with a hard leather strap, he said. I haven't forgotten it in 16 years. अब बेसी की ये बात सुन के जो वो स्ट्रेंज मैन जो खुद को हैरी कहता है, वो अब एक नई बात बता रहा है यहाँ पे। वो कहता है कि अगर तुमने इनको देख लिया होता ना मुझे कि मैं कैसे बचपन में सीढ़ियों पर भागता था और ये लेदर का स्ट्रैप यानी लेदर का पट्टा लेके किस तरीके से मुझे मारने के लिए दौड़ते थे और मुझे मारते थे, तो तुम ये बात कभी नहीं बोलोगे कि ये इतना हार्मलेस क्रीचर इस दुनिया में। और आज इतने सोलह साल बीत गए हैं मुझे घर छोड़े हुए, आज भी मुझे उनकी वो बचपन की मार याद है कि किस तरीके से ये कैप्टन हेगबर्ट मुझे मारा करते थे और शायद इसी वजह से मैं घर छोड़ के भाग गया था। She got warm from head to foot under, under another soft subdued laugh. Subdued का मतलब क्या होता है? Not very loud. कोई एक ऐसी हंसी जो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं है, धीरे से। और ये बात सुन के जैसे कि गर्म पड़ गई बेसी सर से लेके अपने पैर तक, और फिर धीरे से हंसती है क्योंकि उसको कहीं ना कहीं शायद यकीन नहीं होता कि कैप्टन हेगबर्ट अपने बेटे को लेदर के पट्टे से मारते होंगे। At the rat tat tat of the knocker her heart flew into her mouth. लेकिन कहीं ना कहीं ये बात सुन के वो घबराई भी और ऐसा लगा कि उसका दिल जैसे उसके मुंह में आ गया है बेसी के। Hey dad, let me in. I am Harry. I am straight. Come back home a day too soon. अब वो स्ट्रेंज मैन दरवाज़ा खटखटाता है कैप्टन हेगबर्ट के घर का और कहता है कि अरे डैड, मैं हूँ, मैं हैरी, मैं बस एक दिन जल्दी आ गया हूँ। आप tomorrow का इंतज़ार कर रहे थे कि कल मैं आऊँगा, मैं बस एक दिन जल्दी आ गया हूँ, यानी कि मैं आज आ गया हूँ।
One of the windows upstairs ran up. अब दरवाज़ा तो नहीं खुला, लेकिन कैप्टन हेगबर्ट के ऊपर की जो खिड़की है वो खुलती है। A grinning information fellow, said the voice of the old Hagberd up in the darkness. Don't you have anything to do with him? It will spoil everything. अब ऊपर से वो गुस्से में चिल्लाते हैं कि हाँ, एक बहरूपिया इंफॉर्मेशन देने वाला, अपनी बत्तीसी दिखाने वाला आदमी आया है और डार्कनेस में, रात का समय, अंधेरे में वो ऐसा ऊपर से चिल्ला रहा है और मुझसे फालतू की बातें कर रहा है, इस तरीके से ऊपर से बोलते हैं। और ऊपर से वो बेसी को भी चिल्लाते हैं, क्या क्या तुम्हें कोई कुछ काम नहीं है तुम्हें जो तुम खड़ी हुई हो इसके साथ और कब से बात कर रही हो, ये सब कुछ स्पॉइल कर देगा, सब कुछ बर्बाद कर देगा। यानी मैंने जो सपना देखा है तुम्हें अपनी बहू बनाने का, वो मैं सब तुम उसको उसको तुम सब बर्बाद कर दोगी क्योंकि तुम एक स्ट्रेंज मैन के साथ कब से खड़ी होकर बातें कर रही हो। She heard Harry Hagberd say, Hello, Dad. Then a clanging clatter. The window rumbled down and he stood before her again. Clanging clatter का मतलब क्या होता है? Short and loud repeated sounds. छोटे छोटे पर बहुत तेज तेज कंटिन्यूसली रिपीट होती हुई आवाज़ें, कभी दरवाज़ा बंद करने की, कभी खिड़की बंद करने की, कभी पर्दा झटकाने की, कभी लॉक करने की, ऐसे। रम्बल्ड का मतलब क्या होता है? To make a very deep sound, एक एक आवाज़ पर बहुत तेज़ आवाज़। तो ये सब बोल के जो आ, ये, ये सब बोला कैप्टन हेगबर्ट ने, फिर हैरी हेगबर्ट कहता है हेलो डैड मैं हूँ, ऐसा करके, और कैप्टन बहुत गुस्से में जल्दी जल्दी सब बंद करके धड़ाम से अपनी खिड़की को बंद कर देते हैं फिर से, और वो दोनों फिर ऐसे के खड़े रह जाते हैं, बेसी और strange man. It's just like old times, nearly walloped the life out of me to stop me going away. And now I come back, he throws a confounded shovel at my head to keep me out. It grazed my shoulder. Walloped का मतलब क्या होता है? To hit somebody very hard. जब आप किसी को बहुत तेज़ मारते हो, दैट मीन्स आपने उनको वॉलप किया है। तो ये बिहेवियर देख के कैप्टन हेगबर्ट का, ये स्ट्रेंज मैन जो खुद को हैरी कह रहे हैं, वो कहता है ओल्ड टाइम्स, पुरानी वाली वही हरकतें, वही पुरानी वाली बातें, जैसे बचपन में ये मुझे मारा करते थे, मुझे चिल्लाया करते थे, आज भी वैसा ही बिहेव कर रहे हैं। तभी भी ऐसा लगता था उस ज़माने में अगर मुझे कहीं जाना है तो मुझे ना जाने देने के लिए समझो जैसे मेरे जान ही निकाल देते थे मेरे फादर, और आज जब मैं फिर से आया हूँ तो वो ये कन्फाउंडेड शावल, कन्फाउंडेड यानी जब आप किसी को कंफ्यूज कर देते हो, और शावल यानी कि ये डिग करने वाला जो ये टूल है। तो ये कहता है और आज जब मैं वापस आया हूँ तो वही कन्फ्यूजन की सिचुएशन ने मुझे खड़ा कर दिया, यानी कन्फ्यूजन का शावल मेरे ऊपर मारा है का ये मतलब है कि सच में नहीं मारा, यानी फिर से कन्फ्यूजन वाली यही चिल्ला चोट वाली सिचुएशन खड़ी कर दी है और अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, वो स्ट्रेंज मैन कहता है। शी शडर्ड, शडर्ड मतलब to suddenly shake hard due to an unpleasant feeling. जब आप सडनली एकदम कांपते हो क्योंकि आपको बहुत अजीब सी फीलिंग होने लगती है कि आखिर ये हो क्या रहा है, तो ये सब देख के वो भी बेचारी बेसी बहुत शडर हो जाती है।
I wouldn't care, he began, only I spent my last shillings on the railway fare and my last two pence on a shave out of respect for the old man. और फिर स्ट्रेंज मैन <clears throat> कंटिन्यू करता है और बोलता है कि मैंने अपने आखिरी के जो कुछ बचे कुछ शिलिंग्स यानी कुछ पैसे थे वो रेलवे फेयर यानी रेलवे की टिकट खरीदने में यूज़ कर दी वहाँ से यहाँ आने में, और आखिरी में मेरे पास सिर्फ टू पेन्स बचे थे जिसकी मैंने आते वक्त एक बार्बर यानी उस नाई से मैंने अपनी शेव बनवा ली, और वो भी मैंने इसलिए बनवाई कि इस ओल्ड मैन कैप्टन हेगबर्ट को रिस्पेक्ट यानी सम्मान देने के लिए कि मैं अच्छे से हजामत बनवा के आज उनके सामने आया हूँ। Are you really Harry Hagberd? She asked swiftly. Can you prove it? अब बेसी स्विफ्टली यानी जल्दी से उससे पूछती है क्योंकि बेसी को कहीं ना कहीं अब शक हो रहा है। तो बेसी उससे कहती है क्या तुम सच में हैरी हैगबर्ड हो? क्या तुम इस चीज़ को प्रूव कर सकते हो? Can I prove it? Can anyone else prove it? He said jovially. Prove with what? What do I want to prove? There isn't a single corner in the world, barring England, perhaps, where you could not find some man, or more likely a woman, that would remember me for Harry Hagberd. Jovially का मतलब क्या होता है? In a humorous and cheerful way. जब आप मजाक की तौर पे इस तरीके से हंसते हुए कहते हो तो वो हंसते हुए कहता है कैन आई प्रूव इट, क्या मैं तुम्हें प्रूव करूं? <laughs> क्या प्रूव करूं? कौन प्रूव करेगा इस चीज़ को कि मैं हैरी हैगबर्ड हूँ? और प्रूव करूं मैं तुम्हें क्या प्रूव कर सकता हूँ? और what do I want to prove, मैं प्रूव करूं तो करूं क्या तुम्हें कि मैं हैरी हैगबर्ड हूँ? भाई मैं बोल रहा हूँ मैं हैरी हैगबर्ड हूँ। और इस पूरी दुनिया के कोने में कहीं भी तुम चली जाओ, बैरिंग इंग्लैंड यानी एक्सेप्ट इंग्लैंड को छोड़ के कहीं भी तुम चली जाओ, चाहे तुम कोई आदमी को देख लो या किसी भी औरत से पूछ लो जो हमेशा मुझसे अट्रैक्टिव ही रहती हैं, जिससे भी जाके पूछ लोगी तो वो मेरा नाम तुम्हें हैरी हैगबर्ड ही बोलेंगे, क्योंकि वो मुझे हैरी हैगबर्ड के नाम से ही जानते हैं सालों से। I am more like Harry Hagberd than any man alive and I can prove it to you in a minute if you let me step inside your gate. तो बेसी से कहता है कि मैं हैरी हैगबर्ड आदमी हूँ और मैं जीवित हूँ, तुम्हारे सामने अलाइव खड़ा हूँ और मैं तुम्हें एक चीज़ प्रूव भी कर सकता हूँ अगर तुम मुझे अपने घर के अंदर आने दे दोगी। क्योंकि अब तक जो पूरी बात हो रही है वो ये घर के बाहर ही खड़ा हुआ है, कैप्टन हैगबर्ड के भी और बेसी के भी, और घर के बाहर खड़े हुए पूरी बातें कर रहे हैं। Come in, she said. Bessie कहती है ठीक है अंदर आ जाओ। He entered the front garden of the Carvells, और वो सामने के गार्डन की तरफ से कार्वेल यानी बेसी कार्वेल के घर के फ्रंट गार्डन में से कॉटेज में एंटर करता है। His tall shadow strode with a swagger. She turned her back on the window and waited, watching the shape of which the footfalls seemed the most material part.
अब स्ट्रोड का मतलब क्या होता है? To walk with long steps, जब आप बहुत लंबे लंबे कदम लेके वॉक करते हो। स्वैगर का मतलब क्या होता है? टू कॉन्फिडेंट एंड प्राउड, जब आप वॉक कर रहे हो लंबे लंबे स्टेप्स लेके, लंबे स्टेप्स लेके, लेकिन आप और जब आप जो आपकी वॉकिंग है बहुत कॉन्फिडेंट और आप बहुत प्राउड यानी गर्वित फील कर रहे हो, ओके। तो वो सामने से आता है और लंबे लंबे स्टेप्स लेके कॉन्फिडेंटली अंदर आता है घर में। इसके अंदर आने से पहले ही बेसी घर में एंटर कर जाती है और घर में एंटर आते ही वो ऐसे खड़ी हो जाती है सीधी, यानी सामने से वो अंदर स्ट्रेंज मैन को आते हुए देखती है। उसके पीछे वो वो, वो जैसे ही अंदर आ गई तो ये पार्लर एरिया यानी उनके घर का लिविंग एरिया है और बेसी के जस्ट पीछे एक खिड़की है। किसकी खिड़की? उसी के रूम की खिड़की, बेसी के कमरे की खिड़की है, कमरे की, क्योंकि वो अभी घर के लिविंग एरिया में है। और सामने से अंदर कौन आता है? वो स्ट्रेंज मैन अंदर आता है। The light fell on a tilted hat, a powerful shoulder that seemed to cleave the darkness. Cleave का मतलब क्या होता है? टू स्प्लिट, यानी काटते हुए। तो जब जो घर, जो उसके कमरे की पीछे जो विंडो थी उसके अंदर जो विंडो के अंदर कमरे में जो लाइट जल रही थी वो बाहर पार्लर में यानी बाहर लिविंग एरिया में वो बाहर लाइट आ रही थी। तो वो जो लाइट है उसकी टेढ़ी हुई पहनी हुई हैट के ऊपर वो लाइट पड़ रही थी और वो ऐसे अंदर आ रहा था जैसे उसके बहुत पावरफुल शोल्डर्स हैं और ऐसा लग रहा था कि उस कमरे में, उस पा, पार्लर एरिया में जो थोड़ा बहुत अंधेरा था उसको चीरते हुए वो अंदर आ रहा है। On a leg stepping out, he swung about us about and stood still. और फिर वो अंदर आके घूमा और फिर सामने खड़े हो गया बेसी के। Facing the illuminated parlour window at her back, turning his head from side to side, laughing softly to himself. Illuminated मतलब लाइटन अप, यानी जहाँ पे रोशनी है, जहाँ पे लाइट जली हुई है। तो बेसी के जस्ट पीछे उसके कमरे की खिड़की है जिसके अंदर लाइट जल रही है और अंदर की लाइट जो है वो बाहर पार्लर एरिया में आ रही है। फिर अंदर आने के बाद वो इधर उधर साइडवेज देख रहा है और लाफिंग सॉफ्टली टू हिमसेल्फ, और खुद ही खुद में छोटा छोटा हंस रहा है धीरे धीरे। पता नहीं क्यों हंस रहा है, क्योंकि ये स्ट्रेंज मैन भी अजीब आदमी है तो वो भी अपने ऊपर ऐसे कुछ भी कुछ भी हंस रहा है। Just fancy for a minute, the old man's beard stuck onto my chin. Hey, <laughs> now say, I was the very spit of him from a boy. Fancy का मतलब क्या है यहाँ पर? टू थिंक, सोचो। अब वो हंस रहा है वहाँ पे खड़े होके अपने आप में हंस रहा है और फिर बेसी से कहता है सोचो, एक मिनट के लिए सोचो, वो जो ओल्ड मैन है, जो कैप्टन हेगबर्ट है, उनकी जो बियर्ड है, दाढ़ी है, सोचो अगर मेरे चिन पे लग जाए इतनी बड़ी दाढ़ी तो मैं कैसा दिखूंगा। और फिर वो हंसने लग गया, अपने आप ही मजाक कर रहा है, अपने आप ही फालतू हंस रहा है बेसी के सामने। It's true, she murmured to herself. और फिर वो खुद से बेसी बोलती है, हम्म, सही बात है, अब क्या बोले इतनी पागल बात पे उसके। And that's about as far as he goes. He was always one of your domestic characters. अब जो स्ट्रेंजर है, जो खुद को हैरी कर रहा है, वो बेसी को बता रहा है किसके बारे में, कैप्टन हेगबर्ट के बारे में। तो कैप्टन हेगबर्ट को बताते हैं कि बता, कैप्टन हेगबर्ट के बारे में बताता है स्ट्रेंजर कि जो आपके कैप्टन हेगबर्ट है वो शुरू से डोमेस्टिक कैरेक्टर रह-, रहा है, यानी शुरू से एक ऐसा व्यक्ति रहा है जिसको डोमेस्टिक यानी घर में रहना बहुत पसंद है। Why? I remember how he used to go about looking very sick for 3 days before he had to leave home on one of his trips to South Shields for coal. तो कहता है मुझे ये बात का इसलिए सम-, आभास हुआ, समझ में आया कि जब वो कोई ट्रिप पे जाता था, क्योंकि वो सेलर था, तो कभी कोई ट्रिप पे जाता था साउथ शील्ड की तरफ कोल लेने के लिए या कोल देने के लिए, तो ट्रिप पे जाने से 3 दिन पहले ही अपने आप उसकी तबीयत ख़राब हो जाती थी, तो कि भाई मुझे नहीं जाना, या उसको अच्छा नहीं लगता था। तो समा उसको घर में रहना पसंद था, सेलर बनना और सेलिंग करने के लिए शिप बिजनेस में जाना उसको अच्छा नहीं लगता था। He had a standing charter from the gas works. You would think he was off on a whaling cruise 3 years and a tail. Charter का मतलब क्या है यहाँ पर? और टू रेंट अ शिप, जब आप कोई किसी शिप को रेंट वगैरह पे देते हो, किराए पे देते हो। और टेल का मतलब यहाँ पूछ नहीं है, यहाँ पे टेल का मतलब है वही पुरानी कहानी, झूठी मनगढ़ंत कहानी, कोई इमेजिनेटिव कहानी। ओके, तो, अम, वो बता रहा है बेसी को कि कैप्टन का उस ज़माने में एक च-, स-, चार्टर हुआ करता था, यानी कि एक शिप रेंट पे देने की सर्विस हुई, अ, रहती थी, गैस वर्क्स के लिए वो देते थे। एंड, अ, तुम्हें तो ये लगता होगा, तुम तो ऐसा सोचती होंगी कि उन, वो बड़े से क्रूज़ पे जाते थे और 3 साल के लिए, उन्होंने तुम्हें ऐसी कहानी बताई होगी कि मैं तो तीन-तीन साल जाता था और वही सब मनगढ़ंत पुरानी कहानी। हाँ हाँ, not a bit of it. और फिर वो हंसकर कहता है, कहता है ये इस-, इसमें से एक भी बात सच्ची नहीं है, वो फालतू की अपनी कहानियाँ बताते कि मैं इतनी लॉन्ग जर्नी वगैरह पे जाता था। 10 days on the outside, the skimmer of the seas was a smart craft. Fine name, wasn't it? Mother's uncle owned her. तो अब वो कहता है कि 10 दिन तो बस थोड़ा बहुत घर के बाहर रहते थे काम वाम के लिए, बाकी 20 दिन तो महीने के घर पे ही रहते थे। The skimmer of the seas, उनका नाम रख दिया था the skimmer of the seas, हाँ। और कहता है फाइन नेम वाजंट इट, बढ़िया नाम है ना, नहीं है क्या बताओ तुम। और जो मेरी माँ के अंकल थे, यानी जो मेरी माँ के चाचा थे, अ, उन, उन, वो ओन्ड हर, यानी कि, अ, उन, ये जो घर में, जिस घर में ये लोग रहते हैं वो घर भी उन मेरी माँ के चाचा का था, जो उनको विरासत में मिल गया था मेरी मम्मी और मेरे पापा को। तो क्या ये बात अभी बोल ही रहा था और बोलते बोलते वो चुप हो गया, और चुप होते ही उसने फिर दूसरी बात करना स्टार्ट हो गया, उसने खुद को ही इंटरप्ट किया और फिर बोलने लग गया। He interrupted himself in a lowered voice. फिर वो धीरे से ये बोलते बोलते फिर धीरे से कहता है, did he ever tell you what mother died of, he asked. और फिर रुक बोलते बोलते वो कहता है, क्या उसने तुम्हें कभी ये बताया कि मेरी माँ किस वजह से मरी थी?
Yes, said Miss Bessy bitterly from impatience. तो बेसी कहती है, बेसी बड़ी कड़वाहट से भरी हुई आवाज़ में कहती है हाँ बताया है उन्होंने कि उनकी बीवी जो है वो इम्पेशंस यानी बेसब्री की वजह से मर गई, क्योंकि वो तुम्हारा इतना इंतज़ार करती थी कि मेरा बेटा आएगा, घूम गुम हुआ मेरा बेटा आएगा, वो इतनी इम्पेशेंट हो गई कि तुम्हारी याद में उनको सब्र नहीं हुआ और फिर वो एक दिन मर गई। He made no sound for a while. Then brusquely, they were so afraid I would turn out badly that they fairly drove me away. Brusquely का मतलब क्या होता है? In a quick and rude way, फटाफट से बहुत रूडली, बहुत बुरी तरीके से कोई बात को बोलना। अब जब ये बात सुनी उसने बेसी की, स्ट्रेंज मैन ने, कि कैप्टन ने उसको ऐसा बोला है कि मेरी वाइफ इम्पेशंस यानी बेसब्र होने की वजह से मर गई, वो अब सब्र नहीं कर पाई, अपने बेटे का इंतज़ार करते करते मर गई। ये बात सुन के वो थोड़ी देर के लिए तो उसके मुंह से कोई आवाज़ नहीं निकली स्ट्रेंजर के। फिर उसने फटाफट से बहुत रूडली बोला कि वो लोग इतना डर गए थे कि कहीं मैं सेलर बनने ना चला जाऊं, क्योंकि मुझे पानी से बहुत प्यार था, तो इसीलिए वो लोग ड्रोव मी अवे, वो लोग मुझे दूर कहीं गाड़ी चला के दूर कहीं मुझे ले गए। Mother nagged at me for being idle and the old man said he would cut my soul out of my body rather than let me go to sea. Nagged का मतलब क्या है यहाँ पे? To continuously complain and irritate somebody, कि बार बार आप सामने वाले से कंप्लेन कर रहे हो, तू तो ऐसा है, तू तो आइडल है, तू तो निठल्ला है, तू किसी काम का नहीं है, और बार बार किसी को इरिटेट कर रहे हो। तो वो अपनी माँ के बारे में भी बता दे कि मेरी माँ भी कोई कम नहीं थी, हमेशा वो मुझे कोसती रहती थी, कंप्लेन करती थी मुझसे कि मैं आइडल रहता हूँ, हमेशा निठल्ला हूँ, मेरे पास कोई काम धाम नहीं है। और जो मेरे फादर थे वो तो मुझे ये कहते थे कि मैं तुम्हारा शरीर काट के तुम्हारी आत्मा निकाल लूँगा, यानी कि मैं आ, तो तुम्हें जान से मार दूंगा अगर तुमने कहा कि मुझे सी की तरफ जाना है, यानी कि सेलर बनना है या पानी से रिलेटेड, शिप से रिलेटेड कोई जॉब या बिजनेस करना है। Well, it looked as if he would do it too, so I went. तो वो बताता है बेसी को कि ऐसा लग रहा था कि वो लोग मेरे मम्मी पापा कुछ ज़्यादा ही मेरे साथ करेंगे और कर ही रहे थे, इसीलिए मैं वहाँ से चला गया घर छोड़ के। It looks to me sometimes as if if I had been born to them by mistake in that other hutch of a house. अब हच ऑफ अ हाउस मतलब, हच का मतलब क्या होता है? जो रैबिट के रहने का छोटा सा घर जो पिंजरा होता है उसे हच कहते हैं। और थोड़ी देर पहले आपने सुना होगा कि उसने मजाक मजाक में बेसी से ये भी कहा था कि ओ ये दोनों हच ये, ये इस आदमी के ही होंगे। तो वो बोलता है कि मुझे तो ऐसा लगता था मेरे माँ बाप का बिहेवियर देखे कि मैं तो उनको गलती से ही पैदा हो गया हूँ, कि फालतू में उन्होंने मुझे पैदा कर दिया और फिर मुझे मारते थे, चिल्लाते थे और मुझे हमेशा कोसते रहते थे। और कौन से घर में? इधर साइड वाले हच ऑफ अ हाउस में, यानी कि बगल वाले कॉटेज में जहाँ पे कैप्टन हेगबर्ट रहते हैं, वहीं पे मुझे हमेशा वो लोग कोसते रहते थे, इसलिए मैं वहाँ से चला गया। Okay, And here we come to the end of this session. I hope आपको पार्ट 4 इस चैप्टर का explanation समझ में आया होगा। आपने अगर मेरा पार्ट 1, 2, 3 नहीं देखा है तो वो देख लीजिए ताकि आपको पार्ट 4 में कनेक्ट करने में और समझने में ईजी रहे। ऑल्सो इसके बाद मेरा पार्ट नंबर 5 एंड पार्ट नंबर 6 आएगा तो उसे देखना मत भूलिएगा ताकि पूरा चैप्टर आप कवर कर जाएं। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो हमारी वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com, और वेबसाइट पे आपको सब कुछ मिलेगा, इजीली मिलेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट। ऐसा नहीं है कि Magnet Brains आपसे एक वीडियो दो वीडियो देखने के बाद आपसे कुछ पैसे चार्ज करे, बिल्कुल free of cost quality education Magnet Brains आपके घर तक पहुँचा रहा है। आप चाहें तो हमें हमारे सोशल अकाउंट्स पर भी फॉलो कर सकते हैं which is Instagram पर, या आप फॉलो कर सकते हैं हमें यूट्यूब पर या, अ, ट्विटर पे एटसेट्रा। तब तक के लिए bye bye and take care.